और उत्तर प्रदेश के बदोही से खबर है जहां पर बदोही से विधायक के उपर उत्पीडन का आरोप लगा है जहां जाहिद बेश पर उत्पीडन का आरोप लगा है और यह आरोप पहले भी उन पर लगा था सपा के विधायक है जाहिद बैग जिन पर उत्पीडन का आरो चल रहे हैं भदोई से सपह विधायक पर उत्पीडन का केस दर्श किया क्या है नाबालिक लड़की से काम करवाने उसके साथ मारपीट का आरोप लगा है तो देखे इस वक्त की बड़ी और रहम जानकारी हम आपको भदोई से विधायक जाहिद बैग पर जो आरोप लगा है उत्पीडन का उसके बाद जानकारी ये भी है कि वो और उनकी पत्नी दोनों फरार चल रहे हैं चले जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समवराता विवेक तिवारी सी खबर पर जुड़ गए हैं विवेक भदोई से विधायक का जाहिद बैग पर उत्पीडन का आरोप लगा है और आरोप लगा नहीं कि अब अपनी पत्नी के साथ फरार भी हो गए है जाहिद बैग समाजवादी पार्टी के विधायक हैं और कुछ दिनों पहले उनके फ्लेट से एक लड़की ने खुदकुशी कर ली थी जिसकी तप्तिश करने के लिए जब पुलिस वहाँ पर गई उनके घर पर गई तो वहाँ पर एक नाबालिक बच्ची मिली जिससे वो घर का काम कराते थे उस बच्ची को जब पुलिस ने उससे पूछता शुरू की तो उसने बताया कि हमारे साथ उत्पीडन किया जाता है मारपीट की जाती है गाली कलोज किया जाता है और ये पूरा मामला बाल श्रम कानूनों के तहद दर्ज किया गया जो बाल श्रम के खाता पूछताच की थी कि उनके पिता और माता जी कहां पर हैं लेकिन कोई जवाब नहीं मिला और उसको रात को 12 बजे पुलिस ने रहा कर दिया था हिरासत से तो फिलहाल की खबर यह है कि जाहिद बेग जो समाजवादी पार्टी के विधायक है एक केस में उनकर पुलिस उनके तलाश कर रही है और वो अभी फरार हैं पत्नी भी उनके साथ फरार हैं तो पुलिस लगातार उनके तलाश कर रही है ठीक है लेकिन विवेग साथी सवाल ये भी है कि समाजवादी पाठी के ऐसे कई विदायक या निताओ को लेकर के सरकी की खबरें सामने आ रही है उनके मुख्या बार बार ऐसे लोगों के बचाओं में उतर आते हैं लेकिन अब तक किस पर अकले शादव की कोई प्रतिक्रिया अभी तक सामने नहीं आई है देखे अकले शादव की कोई प्रतिक्रिया अभी तक सामने नहीं आई है उसकी वज़ाए ये है कि जाहित बेग पहले मिलें या पहले वो मीडिया के सामने आकर अपना पक्ष रखें इसका इंतजार किया जा रहा है लेकिन बजाए इसके कि ये पुलिस को फेस करें, मीडिया को फेस करें, इन आरोकों को फेस करें, वो भाग गए है तो ये जाहिर करता है कि कहीं न कहीं उनकी कुछ गलती है, कुछ कमिया है लड़की ने चु cuántी पुलिस को बयान दिया है और जो बयान दिया जाता है नावाली बच्ची के द्वारा वो काफी महतपूर होता है तो यह सतरह से फरार होने से कोई हल निकले Miडिया के सामने और पुलिस के सामने हाज़िर होना पड़ेगा फरार होकर के इन्होंने ये इस शक को और मजबूत कर दिया है कि इस मामले में कहीं न कहीं वो दोशी है और शाद इसी वज़े से जो पार्टी है वो उनको डिफेंड नहीं कर पा रही है अपनी पतनी के साथ फरार चल रहे हैं ये बताता है कि मामले में कुछ तो काला है दाल में कुछ काला जरूर था और ऐसे में आप पेड़त परिजनों के उर से क्या कहा जा रहा है ये भी विवेग ची आपसे जाना चाहूंगी क्योंकि जिस तरह से नवालिक बच्ची एस साथ आरोप यह है कि उस्ते जब अबस्ती काम करवाया गया, काम करवाने के इससाथ उसका उत्पूरन किया गया मजबूरां अपनी जानगवानी पड़ी लडगी को देखिए जान गवाने वाला जो मामला है वो दूसरा मामला है ये मामला दूसरा है वो आत्महत्या का मामला एक अलग मामला है उसकी तफ्तीश हो रही है उसमें सीधे तोर पर जाहिद वेक का नाम नहीं आया है जाहिद वेक उनकी पतनी का नाम उस नावालिक बच्ची से घर का काम नहीं किरा जा सकता यह एक स्थापित कानून है इस देश में और वो इस काम को कर रहे थे लिहाज़ा उनके खिलाफ केस बनता था और लड़की ने जो शिकायत की उसमें यह भी कहा है कि अक्सर उसके साथ गाली गलोज किया जाता था उसको मारा पीटा भी जाता था तो कि इस तरीके का कदम उठाना और क्या उस बच्ची के मात पिता जीवित है और अगर जीवित है तो क्या उन्हें इस बारे में जानकारी थी कि इस तरीके से उनके बच्ची को प्रतारित किया जा रहा है पहुंगी वी थी और अपनी बात नहीं कह पा रही थी जब पुलिस ने उसको सनक्षन दिया सहरा दिया तब उसने ये सारे रास खो लें तो माता पिता की तरफ से चुके लड़की ने अपने बायान दे दिया है इसलिए इससे जादा कुछ कहने की जरूत नहीं है पुलिस का काम है कि जाहि विवेग बजाए इसके कादालत के सामने पेश हो पुलिस के सामने पेश हो वो फरार हो गए है ठीक है विवेग बहुत अन्यवाद आपका तमाम जानकारे हम तक पहुचाने के लिए